बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to Point to Ponder. आज मैं अपने दोस्तों से बात करूंगा कि एक SEMESTER के अंदर आप अच्छा GPA जो है वो कैसे अर्न कर सकते हैं और ultimately you know good CGPA कैसे अचीव कर सकते हैं। तो मैं कोई आपको गिदड़ सिंगी नहीं बताने वाला और ना ही मैं आपको शॉर्टकट बताऊंगा, बल्कि मैं आपको तरीका बताऊंगा। और अपनी बातचीत शुरू करने से पहले मैं एक इंसिडेंट आपको बताता हूँ। मैं और मेरा एक दोस्त डॉक्टर जॉन थॉमसन, हम 1985 में क्रैनफील्ड यूनिवर्सिटी यूके में लंच पे जा रहे थे। तो उन दिनों हमारे इम्तहानात हो रहे थे। तो मैंने जॉन से पूछा, मैंने कहा John, one has to work very hard to get this degree. तो he said, well, sometime even if you work very hard you don't get it. तो मैं खासा परेशान हो गया कि भाई रात दिन तो हम पढ़ रहे हैं, इतनी मेहनत कर रहे हैं और इसके बाद भी ये कहता है कि जी you don't get it. तो मैंने कहा हाउ? तो वो कहता है कि yes, you have to work hard but in the rightdirection. तो खैर मैं चुप कर गया। अब मैं आपको बताता हूं कि what is that rightdirection. So you have to remember this thing that you have to work hard but in the rightdirection. तो वो डायरेक्शन क्या है? अब आप देखें, जब आपका SEMESTER शुरू होता है, आपकी क्लास शुरू होती है, तो सबसे पहली बात यह है कि आपने punctuality पैदा करनी है अपने आप में, यानी क्लास के अंदर आपने टाइम पे पहुंचना है। उसके बाद आपने कोई क्लास मिस नहीं करनी, क्योंकि अटेंडेंस जो है उसके भी मार्क्स होते हैं, ठीक है। और जिस वक्त आप पाँच छः सात लेक्चर जो है वो पूरे कर लेते हैं, तो सबसे पहले जो है आपकी एक्टिविटी होती है कि आपको जो आपका प्रोफेसर है, जो आपका उस्ताद है, जो आपका टीचर है, वो आपको क्विज़ देता है। अब क्विज़ के बारे में मैं आपको बताऊं, मैं एक छोटी सी एग्जांपल लूँगा, क्योंकि वो एग्जांपल जो प्योर साइंसेज वाले लोग भी समझते हैं और इंजीनियरिंग की जितनी ब्रांचेज हैं सब लोग समझते हैं और बाकी लोग भी समझते हैं, क्योंकि ये एफएससी में भी ये चीज़ जो है वो पढ़ाई जाती है। वो है लेट से रजिस्टर। तो टीचर ने आपको पढ़ाया कि resistor is an element which limits the current, ठीक है। अब आपने क्विज टेस्ट जो है उसके अंदर उसने दे दिया कि ट्रू और फॉल्स, you know, आपको पता है कि क्विज के अंदर जो है ट्रू फॉल्स होते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स होती हैं, मल्टीपल चॉइस होते हैं, और बस टीचर जो है वो कोई डेफिनेशन एक आध जो है वो दे देते हैं।
तो जब उसने कहा कि जी resistor is an element which limits the current, आपने कहा ट्रू। अब इसी चीज़ को हम ले लेते हैं कि जी उसने मल्टीपल चॉइस में दिया resistor is an element, number one it limits the current, number two it dissipates the power, number three कुछ और उसने चॉइस दे दिया, नंबर फोर भी कुछ और उसने इसी तरह का चॉइस दे दिया। अब आपने जो लिमिट्स दी पावर है वो चूँकि उसने पढ़ाया था तो आपने उसको टिक कर दिया। लेकिन अगर आपने, कहने का मतलब ये है कि आपने डेफिनेशन पढ़ी, उसका फंक्शन ज़रूर पढ़ा, लेकिन उसका इफेक्ट और उसकी जो एप्लीकेशन है वो नहीं पढ़ी। यानी अगर आप देखें, मैं कहना ये चाहता हूँ कि आप देखें कि जी आपका इलेक्ट्रिक हीटर है, तो जिस वक्त उसके अंदर रॉड लगी होती है तो उसको जिस वक्त आप you know उस रॉड में से करंट गुजारते हैं, उसको करंट देते हैं, बिजली ऑन करते हैं, तो आपको वो हीट देता है, तो ये डिसिपेट्स हीट आल्सो, ठीक है। तो अब वो जो आपने दूसरा चॉइस जो है वो भी you know take करना था, लेकिन आपने नहीं किया। तो इसलिए जब भी आप क्लास में पढ़ते हैं, yes you should study the definition, the function, then the effect and then the application. इस चीज़ के ऊपर आप ज़रूर तवज्जो दें। उसके बाद आ जाता है आपका असाइनमेंट। अब असाइनमेंट जो है उसके लिए you know आपको आपने अपने टाइम पे करना होता है। सिर्फ उसमें ये बात है कि आप टू दी पॉइंट लिखें, जितना उस्ताद ने बताया है उतना लिखें। हमारी आदत है कि जी हम सफ़े भरना शुरू कर देते हैं, तो सफ़े नहीं भरने चाहिए, बल्कि जो उस्ताद ने पूछा है उसका you know to the point जवाब देना चाहिए, क्योंकि टाइम आपके अपने पास है। इसी तरीके से projects हैं और you know attendance है जो मैंने पहले बताई, ठीक है। तो ये जो projects हैं उसके अंदर भी आप दिलचस्पी लें, अच्छी तरीके से करें। और ये चारों जो एक्टिविटीज़ हैं इसको कहते हैं सेशनल, इजंट it, आपको पता है। तो जो sessionalmarks हैं इसके अंदर आपको मेहनत कम करनी पड़ती है, ठीक है, लेकिन इसके अंदर जो आपका जो अवार्ड है वो आपको बहुत ज़्यादा मिलता है, ठीक है ना जी। तो ये आपका जो GPA है उसको बेहतर बनाने में you know बहुत ज़्यादा मददगार साबित होता है। क्यों? क्विज है, क्विज में आपने कोई चीज़ याद नहीं करनी, बल्कि चीज़ें आपने अंडरस्टैंड करनी है, आपको you know read करनी है और अंडरस्टैंड करनी है। इसी तरीके से आपके assignments हैं, आपने अपने टाइम पे करना है, टाइम आपके पास अवेलेबल है। प्रोजेक्ट है वो भी आपने अपने टाइम पे करना है, अटेंडेंस है वो भी आपके अपने बस में है, कोई उसके अंदर you know याद करने वाली बात नहीं है, आपने सिर्फ प्रेजेंट होना है, ठीक है। तो sessionalmarks जो हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके अंदर आप मैक्सिमम मार्क्स जो है वो लेने की कोशिश करें। अगली जो चीज़ आ जाती है वो आ जाती है आपकी मिड टर्म। अब मिड टर्म में आपको पता है अभी सिलेबस जो है वो थोड़ा होता है, ठीक है, क्वेश्चन जो है वो भी थोड़े होते हैं, शॉर्ट होते हैं। और इसमें मैं आपको जो एक बात बताना चाहता हूँ अगेन कि जब हम तैयारी कर रहे थे तो हम पिछले पेपर्स की तैयारी कर रहे हैं। अब एक क्वेश्चन जो है वो you know मुझे जॉन ने कहा कि आप करें और वही क्वेश्चन जो है वो उसने किया। अब मैंने भी जब हम कर चुके तो मैंने अपनी जो आंसर शीट थी वो उसको दी और उसने मुझे दी, हम दोनों ने पढ़े। तो उसने मुझे पूछा कि जी have I miss something, how is my answer? मैंने कहा नो, आपने कोई चीज़ मिस नहीं की, आपने सारी चीज़ जो है वो कंप्लीट दी है। तो मैंने उससे पूछा कि how about me, तो उसने कहा कि देखें आपने कोई चीज़ मिस नहीं की, आपने सारी चीज़ें दी हैं, लेकिन आपने कोई हाफ पेज जो है वो एडिशनल लिखा है। ये वो चीज़ें हैं जो कि टीचर ने पूछी नहीं है। तो टीचर क्या करेगा, he will take all these things as answer to the question और वो सारा क्वेश्चन जो आपको क्रॉस कर देगा। तो हमें तो यहाँ की आदत पड़ी हुई थी कि जी ठीक है, जहाँ पे हमारे उस्ताद जो है वो पहला वो जो फालतू लिखा होता है वो काट देते हैं और दूसरे के नंबर दे देते हैं और कोई एक आध नंबर जो है वो काट लेते हैं। तो उसके बाद जो है वो हमने थ्रू प्रैक्टिस you know अपनी ट्यूनिंग की कि जी उसको टू दी पॉइंट लिखना है और फालतू चीज़ें जो है वो नहीं लिखनी है। उसके बाद आपका आ जाता है एंड टर्म। अब you know sessional आपको मिल गए एंड टर्म से पहले और मिड टर्म के भी मार्क्स आपको पता है। Now you know कि जी आपने ए ग्रेड लेने के लिए फॉर एग्जांपल कितनी और ज़्यादा मेहनत करनी है you know and term में। अब एंड टर्म में यह है कि आपके पास पूरा जोर लगाएँ और उसके अंदर जो आप तैयारी करें खूब, ठीक है। और लिखना आपने टू दी पॉइंट है। उस्ताद बार बार you know question paper में लिखते हैं राइट टू दी पॉइंट, ठीक है, उसका कोई मकसद होता है, ठीक है। आप देख लें कि जिस आपके जो कोलीग है, आपका जो दोस्त है, उसने टू दी पॉइंट लिखा है, उसको उस्ताद ने ज़्यादा नंबर दिए होंगे। जिसने you know कोई चीज़ें फालतू लिखी हैं वो फालतू ठीक है काट के आपको नंबर थोड़े बहुत दे देते हैं, लेकिन वो नंबर आपके डेफिनेटली कम होंगे, ठीक है। तो उसमें कुछ उस्ताद कहते हैं कि नहीं जी ये complete this thing your answer in one page. और बाज़ औक़ात तो मैंने ये भी देखा है कि उस्ताद ये करते हैं कि जी ए फोर साइज पेपर लेते हैं, नॉर्मल do paper जिसको कहते हैं, और उसके ऊपर क्वेश्चन जो है वो टाइप कर देते हैं और उसके बाद अगले सफ़े के ऊपर दूसरा क्वेश्चन टाइप कर देते हैं, फिर तीसरा, फिर चौथा, फिर पांचवा, और इस तरीके से वो कहते हैं कि ये जो स्पेस मैंने दी हुई है इसी के अंदर आपने अपने जो आंसर्स हैं वो मुकम्मल करने हैं, ठीक है। वो आपको एक्चुअली ट्रेन कर रहे हैं कि जी आप टू दी पॉइंट और जो काम की चीज़ है वो लिखें, फालतू चीज़ें वो जो है वो आप मत लिखें उसके बीच में, ठीक है। तो ये you know rightdirection ये है जो मैंने आपको बतानी थी, ठीक है ना जी।
इसके ऊपर आप यू नो देखें और अमल करने की कोशिश करें। और अगर आपको ये मेरी बातें अच्छी लगी हैं तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों को भी ये भेजें, शेयर भी करें और कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें कि जी नहीं कोई और चीज़ भी जो है वो आपने मिस कर दिया, ताकि अगली जो वीडियो है उसमें मैं डाल सकूं। Okay, thank you very much, खुदा हाफिज़।